नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने चैनल राजनीतिक चौपाल में। आज हम लोग बात करेंगे अरुणाचल प्रदेश के तवांग में भारत और चीन के बीच हुई हिंसक झड़प में। <clears throat> लेकिन उससे पहले एक घटना, एक वीडियो बहुत तेज़ी से वायरल हो रही है। आइए पहले इस वीडियो को देखते हैं। जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि भारत के सैनिक चीनी सैनिकों को मार रहे हैं, परंतु यह वीडियो पुरानी है। हाल ही में घटना यह हुई कि 9 दिसंबर को अरुणाचल प्रदेश के तवांग में चीन के करीब 300 सैनिकों ने घुसने का प्रयास किया था, किंतु भारतीय सैनिकों से उनकी हाथापाई के बाद उनको वापस धकेल दिया गया, उनको वापस भेज दिया गया। इसमें भारतीय सैनिकों को कुछ चोटें आई हैं, जो खास तौर से वहाँ के चीनी सैनिकों ने पत्थरबाजी की, उसके बाद से उनको चोटें लगी हैं। सुनने में यह भी आया है कि भारतीय वायुसेना ने करीबन दो से तीन बार अपने हवाई लड़ाकू विमानों को आकाश में भेजा ताकि निगरानी रख सके कि चाइना की तरफ से कोई हवाई हमला ना हो। तवांग मैकमोहन रेखा से मात्र 60 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और यह अरुणाचल प्रदेश पूर्वोत्तर का सबसे बड़ा राज्य है। अरुणाचल प्रदेश इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि इसके पश्चिम में भूटान, उत्तर में तिब्बत एवं पूर्व में म्यांमार, पूर्व दक्षिण में म्यांमार लगते हैं। इसलिए भी चाइना इस पर नज़र हमेशा बनाए रखता है और वह चाहता है कि इसको अपने में मिलाए, वह मिला ले। वह शुरू से ही इसको दक्षिणी तिब्बत का हिस्सा मानता आया है, वह हमेशा इसे अपना अंग मानता है। आइए मैकमोहन रेखा एल ए सी के बीच के अंतर को समझते हैं। मैकमोहन रेखा वह है जो 1914 में ब्रिटिश भारत, तिब्बत और चीन के बीच तिब्बत की स्थिति को निर्धारित करने के लिए बनाई गई थी। उस वक्त जो सचिव थे उनका नाम मैकमोहन था और उन्हीं के नाम पर ही इस रेखा को बनाया गया। करीबन 890 किलोमीटर लंबी है। इसे शुरू से भारत तो मानता है, लेकिन शुरू से ही चीन ने तिब्बत को अपना अंग बताया रखा है। और एल ए सी वह है जिसको उन्नीस में पाकिस्तान द्वारा चीन को अक्साई चीन गिफ्ट में दिए जाने के बाद भारत और चीन के बीच की जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल का जो बॉर्डर है उसी को एल ए सी कहा जाता है। वह जम्मू कश्मीर में है। तवांग में हुई घटना के संभावित कारणों का अगर की बात करें कि चीन क्यों बौखलाया हुआ है, तो पहला कारण यह है कि चीन में इस वक्त जीरो कोविड पॉलिसी का विरोध हो रहा है, जिसे वह दुनिया को भटकाना चाह रहा है कि वहाँ पर वहाँ क्या हो रहा है किसी को पता न चले। आप इमेज में देख पा रहे होंगे कि वहाँ के लोग ब्लैंक वाइट पेपर दिखा रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर पोस्टर दिखाना गैर कानूनी है, इसलिए वहाँ के लोग ब्लैंक वाइट पेपर दिखा रहे हैं। दूसरा रीज़न यह हो सकता है कि चीन अभी हाल ही में भारत और अमेरिका ने उत्तराखंड में चीनी बॉर्डर से मात्र 100 किलोमीटर की दूरी पर युद्धाभ्यास नामक नामक एक मिलिट्री एक्सरसाइज की थी, जिसको चीन ने जिस पर चीन ने बहुत कड़ी प्रतिक्रिया दी थी और इसका विरोध किया था। हालांकि भारत और अमेरिका ने एक, एक सुर में इस प्रतिक्रिया, इस विरोध का को खारिज कर दिया था। तवांग में हुई घटना के बाद से भारतीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने लोकसभा में यह बताया है कि भारतीय सैनिकों ने चीनी सैनिकों को पीछे वापस धकेल दिया है और किसी भी प्रकार की कोई हताहत की खबर नहीं है। वहीं चीन के बयान में यह कहा गया है, औपचारिक बयान में उसने यह बताया है कि हालात स्थिर हैं, किंतु उसने अनौपचारिक बयान में यह भारत पर आरोप लगाया है कि भारत ने जानबूझकर चीनी सीमा में घुसने का प्रयास किया था, जिसकी वजह से हाथापाई हुई। अमेरिका का पेंटागन एवं व्हाइट हाउस ने भी भारत के सपोर्ट में बयान दिया है और पेंटागन ने भारत के साथ खड़े होने की बात कही है। आइए सुनते हैं पेंटागन के प्रेस सचिव ने जो कहा है।
DoD continues to closely watch developments along the line of actual control at the India-China border. Uh, we have seen the PRC continue to amass forces and build military infrastructure, uh, along the so-called LAC, uh, but I would defer you to India in terms of their views. Uh, it does reflect, though, uh, and it's important to point out, the, the growing trend by, uh, the PRC to, uh, assert itself, uh, and to be provocative, uh, in areas directed towards U.S. allies and our partners in the Indo-Pacific. Uh, and we will, will continue to remain steadfast in our commitment to ensuring the security of our partners, uh, and we fully support India's ongoing efforts to de-escalate.
अब परीक्षा की दृष्टि से कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखते हैं। चीन के नेता माओ, माओ जेदांग या माओ से तुंग भी जिसे कहा जाता है, उसने पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना यानी जनवादी गणतंत्र चीन की स्थापना 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को की थी। उसने उन्नीस सौ उनचास में वहाँ पर क्रांति की। माओ एक कम्युनिस्ट नेता थे, ठीक है। उससे पहले वहाँ के चीन को राष्ट्रवादी चीन या फार्मोसा ताइवानी चीन भी कहा जाता था, ठीक है। भारत एक पहला गैर कम्युनिस्ट देश था जिसने चीन को मान्यता प्रदान की थी। वहाँ के प्रथम प्रधानमंत्री चाउ एनलाई थे और सनायत सेन को चीन का राष्ट्रपिता कहा जाता है। भारत ने 1950 में चीन के साथ अपने राजनयिक संबंध स्थापित किए थे। उन्नीस सौ चौवन में भारतीय तत्कालिक प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू और चीनी प्रधानमंत्री चाउ एनलाई ने आपस में पंचशील समझौता किया था, जिसमें 5 मुद्दों पर समझौता हुआ था। उसके साथ ही हिंदी चीनी भाई भाई के नारे भी लगे थे, किंतु यह नारा ज़्यादा दिन तक सफल नहीं रहा। उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन के बीच युद्ध हुआ, जिसमें भारत के कुछ क्षेत्र पर चीन ने कब्जा कर लिया था। उन्नीस सौ बासठ भारत चीन युद्ध के बाद भारत ने अपने चीन के साथ राजनयिक संबंधों को समाप्त कर दिया। उन्नीस सौ तिरसठ में पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर का हथियाया कुछ क्षेत्र जिसमें गिलगित बाल्टिस्तान था, वह गिफ्ट के रूप में उन्नीस में उसने चीन को दिया। ये वही क्षेत्र था जिस पर बाद में चाइना ने काराकोरम हाईवे बनाया है। <clears throat> इसी के बाद से चीन और पाकिस्तान में आपस में समझौता किया, जिसकी वजह से भारत पाक भारत पाकिस्तान का युद्ध जो 1965 का हुआ उसमें एवं 1971 के युद्ध में चाइना ने पाकिस्तान को हथियारों की आपूर्ति की एवं उसका समर्थन किया। 1971 का वर्ष न सिर्फ भारत पाकिस्तान युद्ध के लिहाज से इम्पोर्टेंट है, बल्कि वैश्विक मंच पर भी यह बहुत महत्वपूर्ण है। इस साल पहली बार संयुक्त राष्ट्र से और अब तक का एकमात्र ऐसा देश जिसको संयुक्त राष्ट्र से निकाला गया है वह ताइवानी चीन था, वर्तमान का ताइवान, और वह आज तक संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य नहीं है। उसको संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थायी सदस्यता से निकाल कर वर्तमान जो चीन है, जनवादी चीन, उसको सदस्यता प्रदान कर दी गई। इसमें भारत ने भी इसका समर्थन किया था, लेकिन अनौपचारिक तौर पर तो यह कहा जाता है कि अमेरिका ने भारत को स्थायी सदस्यता प्रदान करने के लिए भारत को सिफारिश की थी, किंतु तत्कालिक स्थितियों को देखते हुए भारतीय प्रधानमंत्री ने यह सीट जो है आ, अपने जनवादी चीन को प्रदान कर दी गई, क्योंकि उसके लिए भारत को उसमें शामिल करने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में संशोधन करना पड़ता, जो कि शायद संभव नहीं था। उस वक्त संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में परिवर्तन करते वक्त यह उम्मीद कयास लगाए जा रहे थे कि सोवियत संघ विरोध कर देगा, लेकिन 1976 में भारत ने फिर से भारत और चाइना के बीच राजनयिक संबंध सुधार हुए, उन्होंने फिर फिर से संबंध स्थापित किए और उन्नीस सौ बानवे में पहले राष्ट्रपति आर वेंकटरमन जो चीन गए वो पहले राष्ट्रपति बने आर वेंकटरमन। उन्नीस सौ छियानवे में वहाँ से भी पहले राष्ट्रपति भारत आए। तो 2012 को दोनों देशों ने फ्रेंडशिप और कोऑपरेशन के वर्ष के तौर पर मनाया, परंतु यह खुशी भी ज़्यादा दिन तक नहीं टिकी। जब 2018 में भारत को एनएसजी की सदस्यता प्रदान करने की बात आई और एनएसजी के अधिकतर सदस्य भारत को सदस्यता देने के समर्थन में थे, उस वक्त चीन ने उस पर विरोध किया और भारत के खिलाफ वीटो डाल दिया। एनएसजी में सदस्यता प्राप्ति के लिए सबसे पहली आवश्यकता यह है कि सभी सदस्य एक साथ एक स्वर में सहमत होने चाहिए, लेकिन चीन ने मना कर दिया। उसने कहा कि भारत ने चूंकि एनपीटी पर साइन नहीं किया है इसलिए भारत को सदस्यता प्रदान नहीं की जानी चाहिए। इसके अलावा भारत China Pakistan economic corridor का विरोध करता है, जो कि one belt one road initiative का हिस्सा है, ठीक ना, ओ बी ओ आर का हिस्सा है, जिसकी वजह से क्योंकि सी पी ई सी भारत के पी ओ के से होकर जाता है, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, हाल की घटनाओं में बात करें तो 2017 में डोकलाम गतिरोध हुआ था, पैंगोंग त्सो मोरीरी झील का विवाद 2019 में हुआ, गलवान घाटी विरोध जो हुआ था वो 2020 में हुआ था, जब दुनिया कोविड से जूझ रही थी। उस वक्त चाइना अपनी मन का कर रहा था कि फिर जो है कोई इस पर कोविड को लेकर बात ना कर सके। और अभी हाल ही में जो घटना हुई है नौ दिसंबर और ग्यारह दिसंबर की रात को जो अरुणाचल प्रदेश के तवांग जिले में हुई है। इसी के साथ यह मुद्दा यहीं समाप्त होता है। आपको वीडियो कैसी लगी और अपने सुझाव हमें कमेंट करके बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन करें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों को शेयर करें ताकि परीक्षा के दृष्टि से महत्वपूर्ण तथ्यों को उनको भी पता लगे। और हाँ, हाल ही में हम लोग जल्द ही एक संविधान पर टेस्ट सीरीज विषयवार, जैसे कि पहले प्रस्तावना और अनुसूची और भाग पर हम लोग जल्द ही उस पर टेस्ट सीरीज हल कर रहे होंगे। जय हिंद, जय भारत।